हलो इस्ट्वेंट्स मैं सौरप सर आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चानल आईटियाई एडूशाल में जैसा कि आप लोगों को थमने लेक के पता चल गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम किस टॉपिक के बारे में चर्चा करने वाले हैं जी हाँ, ITI के साथ एंटर कैसे करें, या तो ITI कर रहे हो, या आप ITI पास कर गया हो, सभी के लिए ये सुनारा आपसर है, बहुत सारे ITI छात्रों को इसके बारे में जानकारी नहीं है, जैसे माल लिजे कि आप कोई कोर्स कर रहे है, और उसके साथ अगर आपको एक या दो पेपर का एकजाम देके, अगर आपको इंटर की डिगरी मिल जारी है, तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है, तो इसी सभी के बारे में आज हम डिटेल में डिसकस करेंगे, कि आपको ये डिगरी कैसे मिलेगी, आपको क्या प्रोसेस करना परेगा, अल ओवर इंडिया में अगर आप ITI में कहीं भी एडमिशन लेते हैं, तो आपका जो मीनमम कौलिफिकेशन होना चाहिए, वो क्लास टेंथ होना चाहिए, कुछ ट्रेडों के लिए क्लास टेंथ हैं, तो अलमुस्ट ज्यादा तर जो ट्रेड है, उनका जो एडमिशन होता है, क्लास टेंथ के बेसिस पे होता है, और बहुत सारे चाहतर जो है, हाई स्कूल करने के बाद अपना ITI में एडमिशन ले लेते हैं, लेकिन बहुत सारे चाहतर है, जो इंटर करते भी हैं, के लिए जो एक साल वाले कोर्स है और दो साल वाले, ITI में कुछ ट्रेड हैं, एक साल वाले कोर्स भी होती है, और कुछ दो साल वाले कोर्स भी होती है, तो एक साल वाले कोर्स है, उनके लिए यह नहीं उपलब्ध है, फैसलिटी, लेकिन जो दो साल वाले कोर्स है, कोई भ भी ITI में अगर आप private हो government हो कहीं भी आप admission लेते हैं तो admission लेने के बाद अगर आपका first year complete हो जाता है या आप second year में appearing हो ठीक है या तो आप pass out भी हो गया दोनों साल आपका complete हो गया तो यह सुफिदा जो है first year complete होने के बाद जो second year में appearing है या pass out candidate है उनके लिए है उनको क्या करना पड़ता है कि आप जैसे ही आपका first year complete हो गया second year में आप पढ़ाई कर रहा है उसके बाद आपको दो पेपर अलग से एक पेपर हिंदी और एक इंगलिस दो पेपर का आपको exam देना पड़ता है अलग से और वो दोनों पेपर का exam देने के बाद आपको क्या होता है कि एक certificate enter का science stream से आपको अलग से मिल जाता है आप appearing हो second year में तब भी अगर आपका second year complete हो गया है उसके बाद भी आप इसमें apply करके आप उस certificate का फैदा उठा सकते हैं इसके बाद है कि आपको इसमें apply कैसे करना है इसके आपको जानकारी कहां से तो यह है कि आपको ITI से इसका कोई मतलब नहीं है ITI में यह सुविधा उपलब नहीं है ITI जब अप जहां से कर रहे हैं वहां से यह आपको कोई process नहीं होगा उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि यह दो तरीके से किया जाता है कि आप जिस state में हो उस state board द्वारा भ का हर एक district में एक nodal center होता है वहां से आपको संपर करना परेगा वहां जाके आपको संपर करके अपना process complete करवाना परेगा और दूसरा होता है कि आप जिस school से अगर आप आपके नजदीकी में जो भी सरकारी government school हो जो nodal center हो state का वहां जाके आप संपर कर सकते हैं और बिहार मे यह facility है कि आप जहां से ITI कर रहे हैं उसी ITI में संपर करके आपको क्या करना परेगा सभी form apply करना परेगा वहां जाके आप संपी document अपना जमा करिएगा जिसमें आपको first year का mark sheet होगा अधार card होगा और class 10 का mark sheet होगा passport size photo यह सभी आपको देखे वहां पर submit करना परेगा और ज वह अपने नजदी की किसी सरकारी government school में जाके संपर करे जो नोडल सेंटर हो या अपने district के जहां पर NIS का नोडल सेंटर हो वहां जाके आप संपर करके form को apply कर सकते हैं आप first year pass कर चुके second year में pairing हो या आपका ITI complete हो चगा हो जो बिहार के चार्थर है वह अपने ITI में ही ability available नहीं है तो धीरे धीरे यह सभी आप सभी state तक यह जारी कर दिया जाएगा उसके बाद आप सभी भी 10th के बाद ITI अगर कर रहे हैं तो आपको उसके साथ इंटर की degree भी आपको मिल जाएगी उस पे अलग से आपको marksit मिलेगा जिसमें हिंदी और इंगलिस का paper होगा उन स state बिहार से जो भी चात अभी ITI कर रहे हैं वो जैसा कि आप स्कीन पर देख पा रहे हैं कि अध्योगिक प्रस्रिक्षन उच्छ मादमिक अस्तरिय भार्षा हिंदी एवं अग्रेजी परिक्षा 2023 में सामिल होने है तू अध्योगिक प्रस्रिक्षन परिक्षा उत्तिन अभ कर चुका है उनका online form fill up किया जा रहा है इसकी जो website दी गई है आपका secondary.biharboard.com के माध्यम से 5 आपका जनवरी 2023 से 25 जनवरी तक form fill up किया जाएगा यह आपका form fill up किया जाएगा प्रस्रिक्षन संस्थान के परधान द्वारा भरा जाएगा मतलब आपको खुद facility नहीं दी जाके संपर्क करना परेगा वहाँ से आपका form apply होगा इसमें mention कर दिया गया पूरा और यह online जो form है आपका इस तरह के से step होगा website है website के बाद इसको आपको link दिया गया industrial training higher secondary level language Hindi English examination उसके बाद आप वो college वाले user ID password अपना इंटर करेंगे login करेंगे और इसमें आपका online form fill up करने कि कितना payment लग रहा है अपने college से संपर करके आप payment करएंगे उसके बाद आप इसमे apply कर देंगे उसके बाद आपका exam होगा तो जो बिहार के चात्र है यह बिहार के छात्रों के लिए जो बिहार के चात्र है जो आईटेय कर चुके हैं या कर रहे हैं second year में हैं दो साल वाले course तो वो सभी अगर उन्होंने 10th के बाद item admission लिया है तो वो जाके अपने college से संपर करके form apply कर दे आपका 2 paper Hindi और English का exam होगा और exam में pass करने के बाद आपको enter का certificate मिल जाएगा आपको अलग सी enter नहीं करना परेगा और वो certificate सभी जगा आपका valid है कहीं भी admission भी ले सकते हैं apply भी कर सकते हैं government job में कोई problem नहीं आएगी तो कैसी लगी आप सभी को ये नई जानकारी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें comment करके बताएं अगर और भी कोई topic के बारे में आपको लोगों को जानकारी चाहिए तो हमें comment के माध्यम से बताएं हम पूरी कोशिस करें कि आप सभी तक वो जानकारी उपलब्त कराएं किसी भी माध्यम से हो हम आप सभी तक वो जानकारी उपलब्त कराने की कोशिस करेंगे अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें शियर करें हमाई चैनल को ज़्यास ज़्यादा सब्सक्राइब करें मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी तरह की नई अपडेट के साथ तब तक के लिए धन्यवाद